Hello everyone, I T I Bharat skill YouTube channel दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को, जिनका एग्जाम U P P C L T G का एग्जाम है नेक्स्ट मंथ में। तो ये प्रैक्टिस के तौर पर आपकी क्लास रहेगी और इसमें डेली आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे जो कि अभी तक प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, वही क्वेश्चन करवाएंगे। तो वीडियो के अंत तक बनेगा, बिल्कुल स्किप मत करना। चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी कॉल पर प्रेस करना, जिससे क्या हो नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। दोस्तों कंप्यूटर के यहाँ पर आपके पचास क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें बीस क्वेश्चन लाना बहुत अनिवार्य है, तभी जाके आप पार्ट बी ऐड किया जाएगा। तो इसलिए बिल्कुल अच्छे से कंप्यूटर जितने भी क्वेश्चन कराऊँ उनके अच्छे से प्रैक्टिस के लिए। तो आज हमारा प्रैक्टिस सेट फर्स्ट है, बाकी डेली आपको प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को सीधा हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपका फर्स्ट हमारा दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा अमेरिकी मानकों के आधार पर ओ सी आर फॉन्ट है। तो कौन सा, देखिए यहाँ पर ऑप्शन से दिए गए, ऑप्शन ए दिया गया, बी दिया गया, सी दिया गया, डी दिया। अच्छे से पढ़िए और कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। अभी तक आपने अच्छे से पढ़ तैयारी की होगी, काफ़ी समय मिला आपके तैयारी करने के लिए, आप जितना समय बचा आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। तो जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या कौन सा होगा। तो काफ़ी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, तो जो भी साथी कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी कर रहे हैं, उनका राइट आंसर हो जाएगा, यानी क्या होगा ओ सी आर ए फॉन्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। मतलब ओ सी आर ए क्या है, एक अमेरिकी मानकों के आधार पर ओ सी आर फॉन्ट है जो उन्नीस सौ अड़सठ में कंप्यूटर ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्निशन के शुरुआती दिनों में बनाया गया था, एक फॉन्ट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपके सामने ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा और राइट आंसर कमेंट करें। जितने भी क्वेश्चन कराएंगे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन करवाएंगे। देखिए क्वेश्चन में दिया गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, गलत बताना। देखिए ऑप्शन ए दिया गया, बी दिया गया, सी दिया गया, डी दिया। ये आपका प्रैक्टिस सेट है, तो जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए बेनिफिट रहेगा। तो जल्दी बताइए इसमें से गलत कौन सा है, सभी साथी बताएंगे, जितने भी साथी हमारे वीडियो देख सभी कमेंट करके बताएंगे। तो काफ़ी साथी इसका कमेंट भी करने लगे, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं, हमारा ऑप्शन नंबर हमारा A is right, sorry option number B is right answer हो जाएगा। क्या होगा, बी is right answer होगा। यह क्या होगा, रजिस्टर सी पी यू के बाहर स्थित हाई स्पीड स्टोरेज एरिया होता है। ये क्या ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। बाकी ऑप्शन ए जो हमारा है, बाह्य मेमोरी में उच्च स्टोरेज क्षमता होती है और यह स्थिर होती है, ये सही है। ऑप्शन हमारा बी दिया गया रोम एक स्थिर प्राथमिक मेमोरी। ऑप्शन आपका डी दिया cache memory C P U and RAM के बीच की जो एक बहुत ही हाई स्पीड मेमोरी होती है, ये हमारे क्या है ऑप्शन सही होगा। ऑप्शन बी क्या होगा, गलत होगा। काफ़ी बच्चों ने इसका राइट आंसर दिया है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन में दिया गया है यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सी पी यू के संदर्भ में सत्य नहीं है। नहीं बताना, यह ध्यान रखना। देखिए ऑप्शन ए दिया गया, ऑप्शन बी दिया गया, ऑप्शन सी दिया गया, ऑप्शन डी दिया गया। अच्छे से पढ़िए और कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। जितने भी साथी वीडियो देखकर सभी कमेंट करें जिनका भी एग्जाम है, तो अच्छे से पढ़िए, बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए।
तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer हो जाएगा। यानी क्या, जो कर्नेल सी पी यू का कोर होता है, ये हमारा का सत्य नहीं है। बाकी जैसे कि आपका ऑप्शन ए दिया गया है, कंट्रोल जो होता है यूनिट सी पी यू का एक हिस्सा है, सी पी यू संग्रहित प्रोग्राम निर्देशों को निष्पादित करता है, सी पी यू को माइक्रोप्रोसेसर के रूप में भी कार्य करता है। ये ऑप्शन आपके सही है। बाकी ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, गलत होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। जितने भी दोस्तों क्वेश्चन करा रहा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक बार इसका पूरा अच्छे से एग्जाम से पहले रिपीट करके ज़रूर जाना क्वेश्चन को देखकर। देखिए क्वेश्चन ही दिया गया है कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो यहाँ पर भी दिया है कौन सा सत्य नहीं है। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपकी एग्जाम में। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर, जल्दी से बताइए इसका right answer option number D is right answer होगा। यानी क्या होगा, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के संदर्भ में निम्नलिखित जो सत्य नहीं है वो है एक अर्थमेटिक या अंकगणितीय ऑपरेशन करता है, ये गलत है। ठीक है, ये ध्यान रखना। ठीक है, बाकी जो ऑप्शन दिए सी पी यू डेटा और निर्देशों को प्रसंस्करण करता है और ए एल यू और सी पी यू का एक भाग है और सी पी यू में रजिस्टरों का एक सेट भी होता है। ये सभी ऑप्शन से क्या सही है। बाकी option number D is right, D is क्या हो जाएगा राइट हो, जो कि सत्य नहीं है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका स्क्रीन पर ये रहा। ये आपका प्रैक्टिस सेट रहेगा। अभी तक आपको काफ़ी समय मिला है इस एग्जाम के लिए, तो आपने अच्छे से प्रैक्टिस की होगी और जितने भी क्वेश्चन करवा रहे हैं आप इनकी जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा। देखिए क्वेश्चन दिया गया आपकी स्क्रीन पर, यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है यदि आप अपने पीसी की कार्य क्षमता को बेहतर करना चाहते हैं तो आपको निम्नलिखित को अपग्रेड करना होगा। मतलब किसको अपग्रेड करें? देखिए ऑप्शन ए दिया गया सी पी यू करेंगे, मॉनिटर करेंगे, कीबोर्ड को करेंगे या इनमें से किसी को नहीं करेंगे। सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर, जल्दी से कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करेंगे। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number A is right answer, यानी सी पी यू। तो पीसी की अगर कार्य क्षमता आप आपको बढ़ानी है पीसी की, तो आपको क्या करना है, सी पी यू की अपग्रेड करना पड़ेगा। सी पी यू की कार्य क्षमता को बेहतर करने के लिए सी पी यू जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो अपग्रेड करना चाहिए, क्योंकि सी पी यू किसी कंप्यूटर का मुख्य भाग होता है जिसमें किसी सब जो करते हैं गणनाएँ होती हैं। सी पी यू जितना तेज़ी से काम करेगा पीसी की कार्य क्षमता उतनी ही क्या होगी, अधिक होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपकी स्क्रीन पर यह रहा, क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा, आपकी स्क्रीन पर यह रहा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए। देखिए क्वेश्चन में दिया गया वर्तमान में सी पी यू द्वारा निष्पादित प्रोग्राम और डेटा निम्नलिखित में से कौन स्टोर करता है, मतलब कौन स्टोर करेगा। देखिए ऑप्शन ए दिएगा प्राइमरी करेगा या फिर एक्सिलरी करेगा, ऑप्शन सी हमारा सेकेंडरी दिया, ऑप्शन डी आपका दिया गया है जो तृतीयक मेमोरी। तो बताइए इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा। सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर, सभी को याद हो भी होना चाहिए। जितने भी क्वेश्चन करवाए सभी के सभी आपके प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए, काफ़ी एग्जाम में ये रिपीटेड होते हैं।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number A is right answer, यानी होगा प्राइमरी मेमोरी क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, प्राइमरी मेमोरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा, जब भी एग्जाम में देने जाएँ तो क्वेश्चन को हमेशा अच्छे से पढ़िए, उसके बाद ही राइट आंसर कमेंट करना। ठीक है, तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में दिया सी पी यू द्वारा निष्पादित सॉरी संपादित किए जाने वाले चार कार्य क्रमशः प्राप्त करता है, रिक्त स्थान की पूर्ति दी गई, कुशल परिवर्तन एवं उत्पादन या परिणाम प्रदान करता है। तो देखिए ऑप्शन ए दिया गया संकल्पना, ऑप्शन बी दिया डिकोड यानी स्पष्ट करना, ऑप्शन सी हमारा डिस्प्ले यानी प्रदर्शित करना, ऑप्शन हमारा डी दिया गया रेगुलेट करना। तो इसमें से राइट आंसर कौन सा ये आपको बताना, और आप देख सकते हैं ये एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करेंगे। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer हो जाएगा, यानी क्या होगा हमारा डी कोड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्पष्ट करना। या सी पी यू द्वारा संपादित किए जाने वाले जो चार कार्य क्रमशः होते हैं, प्राप्त करना, स्पष्ट करना, कुशल परिवर्तन और परिणाम प्रदान करना, ये हमारे क्या होते हैं चार इंपॉर्टेंट कार्य होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन में दिया गया है यहाँ पर देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कार्य की उस मात्रा को दर्शाता है जिसे सिस्टम प्रति इकाई समय में करने में सक्षम होता है। तो देखिए ऑप्शन ए दिया प्रवाह दिया गया, लोड दिया गया, थ्रेड दिया गया, ऑप्शन डी दिया गया जवाब देने का समय। तो बताइए इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा। सभी साथी कमेंट करेंगे, कमेंट करते जाइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो काफ़ी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे option number A is right answer, यानी कि प्रवाह यानी थ्रूपुट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन पूछा गया। जितने भी क्वेश्चन करवा रहे हैं ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है, ठीक है। और जितने भी क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में रिपीटेड हो सकते हैं एक सौ एक परसेंट। चलिए क्वेश्चन अगला आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन में दिया गया इनमें से किसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए सी पी यू दिया गया, मॉनिटर दिया गया, माउस दिया गया, कीबोर्ड दिया गया। तो कमेंट करके बताइए, ये तो सभी को याद भी होना चाहिए, तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर। तो जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer, यानी सी पी यू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और एग्जाम में फुल फॉर्म भी पूछा, ये तो सबको याद होना, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और बात करें अगर सी पी यू के पार्ट्स की, मतलब इसके जो भाग होते हैं, कुछ भाग होते हैं, ए एल यू होता है और यहाँ पर कंट्रोल यूनिट होता है, उसके बाद मेमोरी यूनिट होता है, ये क्या होते हैं सी पी यू के पार्ट्स होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा।
क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन को देखिए, हम कंप्यूटर की गति को माइक्रो सेकेंड में व्यक्त करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक माइक्रो सेकेंड के बराबर है? तो कौन सा है जो माइक्रो सेकेंड के बराबर? देखिए ऑप्शन ए दिया गया, ऑप्शन बी दिया गया, ऑप्शन सी दिया गया, ऑप्शन डी दिया गया। ये तो सभी को मालूम होगा, तो आसानी से कमेंट भी कर सकते हैं। अगर आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है तो आराम से कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जितनी ज़्यादा अधिक प्रैक्टिस कर सकते हैं उतनी ज़्यादा कीजिए, ठीक है। एग्जाम टाइम पे यही होना बहुत ज़रूरी होता है। चलिए कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं, हमारा option number C is right answer, यानी क्या होगा ten the power minus six second क्या होता है, ये हमारा एक माइक्रो सेकेंड बराबर ten the power minus six second होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा क्वेश्चन। जितने भी क्वेश्चन कर रहा हूँ बड़े इंपॉर्टेंट कर रहा हूँ। तो देखिए क्वेश्चन में दिया गया है M F L O P S क्या है। तो देखिए ऑप्शन से अच्छे से पढ़िए, ऑप्शन ए दिया गया, ऑप्शन बी दिया गया, सी दिया गया, डी दिया। तो ये है क्या चीज़, इसके बारे में आपको बताना है कि M F L O P S क्या है। तो बताइए जल्दी से कमेंट करके, सभी साथी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी वीडियो देखें सभी कमेंट बताएंगे इसका राइट आंसर। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी करने लगे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B right answer हो जाएगा। इसका उपयोग सी पी यू की गति को मापने के लिए किया जाता है, M F L O P S. अगर इसकी फुल फॉर्म की अगर बात करें तो एम का मतलब होता है मिलियन, एफ का मतलब होता है फ्लोटिंग, और पी का मतलब होता है हमारा पॉइंट, और ओ का मतलब होता है ऑपरेशन, और पर सेकेंड। ये इसका समुचित का फुल फॉर्म होता है। इसको आप नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिएगा, million floating point operation per second इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। इसको आप नोट कर लेना बिल्कुल। और अगर बात एक अगर पूछ लिया जाए एम I P S, तो एम I P S जो होता है million of interaction per second मा, मापा जाता है, ठीक है। चलिए इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं, और वीडियो को ज़रूर शेयर करना, चैनल पर पहली बार वीडियो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, जिससे क्या नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा, क्वेश्चन में दिया गया आप अच्छे से समझिएगा। G F L O P S और T F L O P S से छोटा होता है, और हमारा सेकंड ऑप्शन है M F L O P S और G G F L O P S से बड़ा होता है। तो इनमें से कौन सा कथन आपका सत्य है ये आपको बताना। ऑप्शन ए दिया गया, ऑप्शन बी दिया गया, ऑप्शन सी दिया गया, ऑप्शन डी दिया गया। तो कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। सभी साथी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, जिनको आता है वो कमेंट कर रहे हैं। ऑप्शन नंबर बी मतलब ऑप्शन एक जो होगा वो आपका सत्य होगा। क्या होगा, G F L O P S जो हमारा है ये T F L O P S से क्या हमारा छोटा है, ठीक है। इसको आप थोड़ा ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा क्वेश्चन है। तो इसी क्या होता है प्रोसेसिंग स्पीड फ्लो फ्लॉप्स होते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर ये रहा क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन में दिया गया निम्नलिखित में से आकार के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। तो आरोही क्रम में बताना है, ठीक है। ऑप्शन ए दिया गया, यहाँ देखिए T E L O P S है, M F L O P S दिया गया, J G F L O P S दिया गया। तो आरोही क्रम में बताना, आरोही। तो सभी साथी बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer हो जाएगा। क्या होगा? ए is right answer हो जाएगा। जो हमारा होता है M F L O P S जो हमारा है, इसकी अगर वैल्यू की बात की जाए तो इसकी जो वैल्यू दोस्तों हमारा होती है, तो इसकी जो वैल्यू हमारी दोस्तों होती है वो इसकी देखो, इसकी होती है ten the power six value होती है, और इसकी बाद पावर होती है ten the power nine value होती है, और इसकी होती है टेन the power twelve. आरोही क्रम में मतलब बढ़ते क्रम में, मतलब छोटे से बड़े में आना। तो option number A is right answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ये देखिए दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन पूछा गया, इसलिए आप इसको एक बार ज़रूर ध्यान में रख लेना। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सी पी यू के प्रमुख घटकों को दर्शाता है। तो कौन सा दर्शाएगा? देखिए आपको मैंने पहले ही क्वेश्चन में बता दिया गया सी पी यू के घटक कौन कौन से हैं। ऑप्शन ए दिया गया, ऑप्शन बी दिया गया, सी दिया गया, डी दिया। कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। सभी साथी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी वीडियो सभी कमेंट करके बताएंगे। और ये आपका प्रैक्टिस सेट फर्स्ट है, अगर आपने अच्छा इसका रिव्यू दिया तो हम आपको ज़रूर ही नेक्स्ट सेट प्रोवाइड करवाएंगे। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर हमारा कर रहे हैं एक सौ इकतालीस क्वेश्चन का option number C is right answer हो जाएगा। यानी क्या होगा हमारा A L U C C U यानी सी यू दिएगा और रजिस्टर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन में दिया गया है कि कंप्यूटर की दुनिया शून्य और एक से निर्मित है। इन शून्य और एक को भंडारित करने के लिए प्रोसेसर के अंदर लगाया जाता है। तो क्या लगाएंगे? देखिए ऑप्शन ए दिएगा इनपुट आउटपुट डिवाइस लगाएंगे, ऑप्शन बी दिया गया इंस्ट्रक्शन सेट लगाएंगे, ऑप्शन सी दिया गया ट्रांजिस्टर लगाएंगे, ऑप्शन डी दिया गया मेन मेमोरी लगाएंगे। तो क्या लगाना चाहिए जल्दी से कमेंट करेंगे, सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा, जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा सी is right answer हो जाएगा। ये क्या होगा? ट्रांजिस्टर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसको याद रखना क्या हुआ, ट्रांजिस्टर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन सी संग्रहण इकाई सी पी यू का अभिन्न अंग है? तो कौन सा देखिए, सी डी है, रोम है, रजिस्टर या रैम है। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number C is right answer, यानी क्या हो जाए रजिस्टर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप में जरूर शेयर करना, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जितने भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ सर आपके इंपॉर्टेंट करवा रहा हूँ, क्योंकि एग्जाम में कंप्यूटर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया, क्वेश्चन में दिया गया है कि ए एल यू निम्नलिखित का पार्ट है, किसका, सी पी यू का, सी यू का, या फिर मेमोरी का, या इनमें से कोई नहीं। बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। जितने भी साथी वीडियो सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer हो जाएगा। यानी ए एल यू जो है पार्ट्स किसका है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का। और एग्जाम में सी पी यू का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, ये याद ध्यान रखना। चलिए अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन में दिया कंप्यूटर को दिए गए आदेशों यानी कमांड के क्रियान्वयन की क्षमता निम्नलिखित में से किस में है। तो किस में देखिए, ऑप्शन ए दिया प्रोसेसर सॉकेट में है, ऑप्शन बी दिया मेन मेमोरी, ऑप्शन सी दिया अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, ऑप्शन आपका डी दिया कैश मेमोरी। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। सभी साथी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी एग्जाम देने वाले हैं U P P S C zero जी का, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं एक सौ संतानवे का हमारा option number C is right answer हो जाएगा। यानी क्या होगा हमारा अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा, जितने भी क्वेश्चन है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए, यू एस बी टर्म का फुल फॉर्म क्या है, इसका फुल फॉर्म पूछा गया। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। सभी साथी कमेंट करेंगे, चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर दिए गए, कमेंट करके बताइए। यू एस बी का फुल फॉर्म पूछा गया, तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer, universal serial bus इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये क्या करता है, यू एस बी डाटा ट्रांसफ़र को सपोर्ट करने या माउस, कीबोर्ड या प्रिंटर, पोर्टेबल मीडिया डिवाइस या ड्राइव्स को पेरिफेरल डिवाइसेस के मध्य इलेक्ट्रॉनिक पावर सप्लाई के डिज़ाइन द्वारा एक क्या होता है, कंपोनेंट होता है। मतलब आपने देखा होगा यू एस बी क्या करता है, एक दूसरे को कनेक्ट करने का काम करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर यह रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा बिल्कुल ध्यानपूर्वक। क्वेश्चन में दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा मूल ऑपरेशन कंप्यूटर द्वारा किया जाते हैं। तो कौन से किए जाते हैं, देखिए ऑप्शन ए दिया गया, बी दिया गया, सी दिया गया। अच्छे से पढ़िए और कमेंट कर बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। सभी साथी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी वीडियो सभी कमेंट कर बताएं इसका राइट आंसर। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी करने लगे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer, यानी क्या इनमें से सभी के सभी क्या है, ये क्या करते हैं, मूल ऑपरेशन कंप्यूटर द्वारा किए जाते हैं। जैसे कि अर्थमेटिकल ऑपरेशन हुआ, लॉजिकल ऑपरेशन हुआ, स्टोरेज जो होता है, रिट्रीवल, ये संचय और पुनर्प्राप्ति, ये सभी के सभी क्या करते हैं, मूल ऑपरेशन कंप्यूटर द्वारा किए जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा ध्यानपूर्वक।
देखिए क्वेश्चन में दिया गया यदि हम किसी कंप्यूटर सिस्टम के बार बार एक जैसा इनपुट डालते हैं तो हमें समान परिणाम मिलता है, कंप्यूटर की ये विशेषता क्या कहलाएगी। देखिए ऑप्शन ए दिया अस्थिरता कहलाएगी, ऑप्शन बी विश्वसनीयता कहलाएगी, ऑप्शन सी हमारा मापनीयता कहलाएगी, ऑप्शन डी हमारा उद्यमशीलता कहलाएगी। तो क्या कहलाएगी, सभी साथी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी वीडियो सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। और दो हज़ार इक्कीस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B right answer हो जाने का विश्वसनीयता इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर विश्वसनीय ये क्योंकि ये डेटा का समान सेट लिए लगातार परिणाम देता है। यदि हम एक ही इनपुट का सेट कितनी बार देते हैं तो हमें वही परिणाम मिलेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा। क्वेश्चन में क्या दिया, क्वेश्चन में दिया गया कंप्यूटर की निम्न में से कौन सी विशेषता जिसे बिना मानव के हस्तक्षेप के कार्य में सक्षम बनाती है। तो कौन सी बनाई दी, ऑप्शन ए दिया गया, ऑप्शन बी दिया गया, ऑप्शन डी दिया, sorry option C, option D. अच्छे से पढ़िए और कमेंट कर बताइए वो कौन सी है जो कार्य करने में सक्षम बनाती है। तो सभी साथी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी वीडियो सभी कमेंट कर बताएंगे। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer, automatic इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन पूछा गया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में पूछा गया विभिन्न समस्याओं को हल करने का लचीलापन कंप्यूटर की विशेषताओं को दर्शाता है। कौन दर्शाता है? ऑप्शन ए दिएगा परिशुद्धता, बहुविज्ञता, गति, या ऑप्शन डी दिएगा उद्यमशीलता। तो क्या होगा, सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। जितने भी साथी वीडियो सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करते हैं वर्सेटिलिटी इसका करेक्ट आंसर है, बहुविज्ञानता इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन में दिया गया कंप्यूटर की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है जो एक ही समय में अलग अलग काम में समर्थ बनाती है? तो कर्मठता, शुद्धता, गति या स्थिरता। जितने भी दोस्तों क्वेश्चन करवा रहे हैं सभी के सभी प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे। जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। सभी साथी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी वीडियो सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कमेंट कर रहे हैं यानी option number D is right answer हो जाएगा, यानी अस्थिरता इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, क्वेश्चन को समझिएगा। क्वेश्चन में दिया त्रुटि मुक्त गणना करने की क्षमता कंप्यूटर की गुण को दर्शाती है। कौन से गुण को दर्शाती है? देखिए ऑप्शन ए देगा मापनीयता दिएगा, गति दिएगा, सटीकता दिया गया और ऑप्शन डी दिएगा कोई I Q नहीं होने के। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। सभी साथी कमेंट करेंगे। दो हज़ार उन्नीस में क्वेश्चन पूछा गया।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कमेंट कर रहे हैं, option number C is right answer, सटीकता इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये लास्ट क्वेश्चन है इस सेट का। क्वेश्चन में पूछा गया बिना किसी थकावट या त्रुटि के लगातार काम करना कंप्यूटर की विशेषताओं को दर्शाता है, गति को, उद्यमशीलता को, कोई I Q नहीं, ऑप्शन डी है बहुविज्ञानता को। बताइए इसका राइट आंसर, सभी साथी बताएंगे। दो हज़ार उन्नीस में क्वेश्चन पूछा गया। तो जितने भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer, यानी उद्यमशीलता इसका राइट आंसर कहलाएगा। तो दोस्तों आज का हमारा सेट यहीं कंप्लीट होता है, मिलते हैं नेक्स्ट सेट में। अगर आप लोगों ने अच्छा सपोर्ट किया तो आपको डेली ये सेट प्रोवाइड कराएं करेंगे। और जितने भी क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आप इलेक्ट्रिशियन की अगर क्लास चाहते हैं, बार्क और यू पी पी सी एल की इंपॉर्टेंट क्लासेस क्वेश्चन की, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर बता देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेट में। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।